हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ प्रोटीन की भरपूर मात्रा वाला नाश्ता। ये नाश्ता आपको खाने में बहुत ही टेस्टी लगने वाला है और ये जल्दी बन के तैयार भी हो जाता है। इसे आप बच्चों की टिफ़िन में भी बना के रख सकते हो। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इसे बनाना। इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधी कटोरी साबुत मूंग लिए हैं। इन्हें हम एक बड़े बर्तन में डालेंगे और मैंने आधी कटोरी मूंगफली के दाने लिए हैं। अब इनमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इन्हें हम पाँच से छः घंटे के लिए भिगोने के लिए छोड़ देंगे। छः घंटे के बाद हम देखते हैं कि ये अच्छे फूल के रेडी हो चुके हैं। इनका सारा पानी हम निकाल लेंगे। अब इनका हमें एक पेस्ट बना के तैयार करना है। इन सबको हम एक मिक्सी जार में डालेंगे और एक हरी मिर्च डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डालकर इस तरह का हमें पेस्ट बना के तैयार करना है। अब इनके अंदर हम अच्छी बाइंडिंग के लिए आधी कटोरी सूजी ऐड कर देंगे और सूजी के साथ आधा चम्मच हम यहाँ पे नमक डाल देंगे। मिक्सी जार के अंदर थोड़ा सा पानी डालेंगे और इस पानी को हम इस पेस्ट के अंदर मिला लेंगे और सूजी को हमें इस पेस्ट के अंदर अच्छे से मिलाना है। सूजी को पानी के अंदर डालते ही सूजी फूलने लगती है, इसीलिए हम पानी की मात्रा ज़्यादा ही रखेंगे। पेस्ट हमारा बनके तैयार है। इसमें हम एक चम्मच इनो डाल देंगे और इनो को भी हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें खूब सारे झाग आने लगे हैं, यानी कि ये पेस्ट अच्छी तरह से बनके तैयार हो चुका है। अब हमें एक थाली लेनी है, उसे हम अच्छे से तेल से ग्रीस कर देंगे और बनाया हुआ पेस्ट उसमें डाल देंगे। पेस्ट थाली के अंदर अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम एक छोटी चम्मच साबूदाना लेंगे। इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो यहाँ पे ध्यान रखना है कि साबूदाना हमें ज़्यादा गलाना नहीं है। तुरंत हम पानी को निकाल लेंगे और ये साबूदाना है वो इस पेस्ट के ऊपर अच्छे से फैला लेंगे। इस तरह से अगर हम ये नाश्ता बनाएंगे तो हमें खाने में एक नया टेस्ट मिलेगा और ये दिखने में तो आपको सुंदर लग ही रहा होगा। और अगर हम इस तरह से नाश्ता बनाएंगे तो ये जल्दी बन के तैयार भी हो जाता है। ओवन के अंदर एक गिलास पानी को गर्म करेंगे और जैसे ही हमारा पानी गर्म हो उसमें ये थाली रख देंगे। इसे हमें 10 मिनट के लिए स्टीम करना है। 10 मिनट बाद हम यहाँ पे देखते हैं कि नाश्ता हमारा बनके रेडी हो चुका है, यानी कि अच्छे से फूल के रेडी है। इसे हम चाकू की हेल्प से चेक कर लेंगे। अब इस थाली को हम बाहर निकाल कर ठंडा कर लेंगे। यहाँ पर हमारे साबूदाने भी अच्छे फूल चुके हैं और इसे ठंडा होने के बाद हम इसके पीस कट कर लेंगे। यहाँ पे आप आपके हिसाब से कोई भी शेप काट सकते हो। तो फ्रेंड्स, आप बेसन सूजी का ढोकला खा के बोर हो चुके हो तो इस तरह से ये ढोकला ट्राई कीजिएगा और इसके पीस बहुत ही आसानी से निकल आते हैं। अब हमें यहाँ पे रोटी तवा लेना है। इस पे हम एक चम्मच तेल को गरम करेंगे, थोड़ा सा राई डालेंगे और थोड़े से हम सफ़ेद तिल डाल देंगे और एक एक करके ये पीस रख देंगे।
आप यहाँ पे चाहो तो इन पीस को ऐसे भी खा सकते हो या फिर डीप फ्राई भी कर सकते हो। इस नाश्ते को और भी ज़्यादा स्पाइसी बनाने के लिए इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। और ये जब पीस एक साइड से सिक जाए, अब इन्हें हम पलट देंगे। यहाँ पर हमें गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखना है और इन्हें हम मीडियम फ्लेम पर अच्छे से क्रिस्पी होने देंगे। इन्हें बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, सिर्फ एक से दो मिनट में ये बन के रेडी हो जाते हैं। अगर आपको ऑयली खाना पसंद है तो आप इन्हें फ्राई करके भी खा सकते हो। इसी तरह से हमें सारे पीस बना के रेडी करने हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड, तैयार है आपका हाई प्रोटीन वाला नाश्ता। ये आपको दिखने में तो अच्छा लग ही रहा होगा और खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। एक पीस को मैं आपको तोड़ के बताती हूँ, ये अंदर से बहुत ही सॉफ्ट है और ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार हुआ है। इसे आप हरी चटनी या टमाटर सॉस के साथ खाइए, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इस नाश्ते को आप सुबह सुबह बच्चों की टिफ़िन में भी बना के रख सकते हो। ये नाश्ता सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी आज की रेसिपी? अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।